जय जिनेंद्र दर्शकों, आप सभी का स्वागत है aadinath Tv Channel के कार्यक्रम विद्यानंद गुणानुवाद में। दर्शकों, दिल्ली के Raja Bajar स्थित श्री खंडेलवाल दिगंबर jain mandir में तेईस अप्रैल दो हज़ार तेईस को समाधिस्थ श्वेत पिच्छाचार्य श्री एक सौ आठ विद्यानंद जी मुनिराज की निन्यानवे जन्म जयंती पर विद्यानंद गुणानुवाद का आयोजन किया गया। ये कार्यक्रम गुरुदेव के परम प्रभावक शिष्य अंतेवासी परंपराचार्य श्री एक सौ आठ प्रज्ञा सागर जी मुनिराज सत्संग के सानिध्य में आयोजित किया गया, जिसमें भक्तों ने सम्मिलित होकर असीम पुण्य का लाभ लिया। तो आइए दर्शकों, देखते हैं कार्यक्रम की पावन झलकियां।
दिल्ली के Raja Bajar स्थित श्री खंडेलवाल दिगंबर jain mandir में तेईस अप्रैल दो हज़ार तेईस को समाधिस्थ श्वेत पिच्छाचार्य श्री एक सौ आठ विद्यानंद जी मुनिराज की निन्यानवेवीं जन्म जयंती पर विद्यानंद गुणानुवाद का आयोजन किया गया। ये कार्यक्रम गुरुदेव के परम प्रभावक शिष्य अंतेवासी परंपराचार्य श्री एक सौ आठ प्रज्ञ सागर जी मुनिराज सत्संग के सानिध्य में आयोजित किया गया। इस अवसर पर सर्वप्रथम भट्टारक स्वामी जी ने गुरुदेव विद्यानंद जी महाराज का पुराना स्मरण सभी के समक्ष प्रकट किया।
आचार्य विद्यानंद जी महाराज जी के आशीर्वाद से पूरे देश में हॉस्पिटल का नाम भगवान महावीर स्वामी रखा। कहीं चिकित्सालय संबंधी, शिक्षा संबंधी, माने समाज के हित में स्कूल खोले, धर्मशालाएं खोली, मंदिर बनाए, बहुत से परोपकार के काम किए। हम सबको आचार्य विद्यानंद जी का निन्यानवेवां जन्म दिवस मनाने का यही विशेष योग बना है कि हम उनके निन्यानवे व दीक्षा दिवस, जन्म दिवस मनाते सहित ये संकल्प करेंगे कि हम अपने जीवन में जितना बन सकेंगे परोपकार करेंगे।
इसी बीच आचार्य श्री प्रज्ञ सागर जी मुनिराज सत्संग उपस्थित होकर मंचासीन होते हैं। तदुपरांत विशिष्ट अतिथियों द्वारा धर्म ध्वज फहराकर कार्यक्रम को गति प्रदान की गई।
सारे जहां से अच्छा jain dharm है हमारा, हमारा सारे जहां से अच्छा।
इसके बाद आगंतुक अतिथियों द्वारा आचार्य श्री विद्यानंद जी मुनिराज का चित्रानावरण किया गया।
जरा तस्वीर से तुम निकल के सामने आओ, मेरे गुरुदेव मेरे गुरुदेवा, मेरे गुरुदेवा।
तदुपरांत उपस्थित महानुभावों द्वारा दीप प्रज्वलन किया गया।
शत्रु बुद्धि विनाशाय दीप ज्योति नमोस्तुते, दीप ज्योति नमोस्तुते। दीप जलाओ आशाओं के अंधेरा मिटाना है, स्वर्णिम संस्कृति से स्वर्णिम संसार बनाना है। ज्योत से ज्योत जलाते चलो, ज्योत से ज्योत जलाते।
इसके बाद आचार्य श्री प्रज्ञा सागर जी मुनिराज ने कर्नाटक से उपस्थित अतिथि श्री धन कुमार जी के बारे में बताया।
आज अपने बीच में धन कुमार जी गोंडे, आपको नाम लग रहा होगा कि कौन है, ये हमारे कर्नाटक से हैं और जैन हैं। राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग में सदस्य हैं। जब भी हमारे jain samaaj में किसी प्रकार की परेशानी होती है, तकलीफ होती है, तो भारत सरकार ने एक सदस्य जैन को रखा है कि उसकी जितनी भी समस्याएं हैं, जो भी समस्याएं हैं, उस समस्याओं का समाधान हो सके। दिल्ली में अल्पसंख्यक में सदस्यता हमारी सुनंदा जी को है, प्राप्त है महिला में, ये भी एक गौरव की बात है।
साथ ही गुरु के सानिध्य में उपस्थित अतिथियों का स्वागत सम्मान किया गया।
स्वागत है, स्वागत है, हे अतिथि गण, स्वागत है, स्वागत है, स्वागत है, हे अतिथि गण, स्वागत है।
साहू जी।
इसके उपरांत कर्नाटक से उपस्थित श्री धन कुमार जी ने गुरु चरणों में अपने विचार प्रकट किए।
पहले हम सोचेंगे विद्यानंद बोले तो क्या, ये नाम कैसा जोड़ा जाता है। विद्या में जो विद्या मिला मिलने के लिए जो आनंद पाता है, विद्या मिलने के लिए जो आनंद पाता है उसे विद्यानंद बोलते हैं। जिंदगी में माँ और मिट्टी, ये दो चीज़ ऐसे हैं कि हम भूल नहीं पाते और भूलना नहीं चाहिए। माँ से पैदा होते हैं और मिट्टी में मिल जाते हैं, और हमारा जो जीवन का जो प्रवास रहता है माँ और मिट्टी का बीच में का, वो हमारे धर्म के लिए और हमारे राष्ट्र के लिए रहना चाहिए।
इसी पावन श्रृंखला में एक बालिका द्वारा भक्ति से सराबोर नृत्य की प्रस्तुति दी गई।
धर्ममार्गाय मार्गभद्राय गुणगरिष्ठाय हि नमः।
ज्ञानमत्ताय ज्ञानयज्ञाय ज्ञानसाराय ही नमः। योगसाराय योगकाराय योगचन्द्राय ही नमः। गुरुदेवाय गुरुवक्त्राय गुरुचरणाय ही नमः।
तदुपरांत सौभाग्यशाली भक्तों ने पूज्य आचार्य श्री का पाद प्रक्षालन कर आशीर्वाद प्राप्त किया।
ओ भावों से हम तो गुरु चरण धुलाए रे, प्रज्ञा सागर गुरुवर के हम चरण धुलाए रे, प्रज्ञा सागर गुरुवर के हम चरण धुलाए रे।
इसके बाद सौभाग्यवती महिलाओं ने पूज्य गुरुदेव को मां jinvani प्रदान की। इसी क्रम में आगंतुक महानुभावों ने गुरुदेव विद्यानंद जी मुनिराज का गुणानुवाद किया।
आज निन्यानवे साल की जन्म जयंती है आचार्य श्री की, और उनके मुख्य शिष्य होने के कारण प्रज्ञा सागर जी महाराज ने इस उपलक्ष्य में समाज को जोड़ा है। बड़ी प्रसन्नता की बात है। एक बड़ा पॉपुलर शब्द इस्तेमाल करते थे वो, मत ठुकराओ, गले लगाओ, धर्म सिखाओ। उनका मत था कि सब पूरे समुदायों को जोड़ के रखो।
इस अवसर पर उपस्थित सौभाग्यशाली भक्तों का स्वागत सम्मान किया गया।
हम वंदन करते हैं, अभिनंदन करते हैं, हम वंदन करते हैं, अभिनंदन करते हैं। ओ गुरु सा थारो चेलो मन, थारो चेलो मन में, हर पल तेरे साथ रहो।
साथ ही महानुभावों ने अपने विचार भी व्यक्त किए।
श्वेत पीठाचार्य आदरणीय विद्यानंद जी मुनिराज जी की निन्यानवे जयंती है। ईमानदारी से कहूँ तो मैंने पढ़ा नहीं था, लेकिन आज आने से पहले उनको पढ़ा और उनको पढ़ने के बाद एक बात समझ में आ गई कि ऐसे महापुरुष जिन्होंने भारतीय धरती पर जन्म लेकर इस समाज के लिए कितना बड़ा काम कर गए वो, और हम सिर्फ एक समाज में उनको बांध के रख दें विद्यानंद जी को, तो ये हम अनुचित कर रहे हैं।
इस दौरान गुरुदेव के सानिध्य में ही परिचय सम्मेलन पत्रिका का विमोचन किया गया।
गुरु विद्यानंद जी गुरुवर हमारे, रहना हमें है चरणों तुम्हारे। गुरु विद्यानंद जी गुरुवर हमारे, रहना हमें है चरणों तुम्हारे।
अरे।
तंग है सारा जमाना, करूं तेरा शुक्राना। मैंने ये जीवन सौंप दिया है तेरे हाथ में।
राजा बाजार के समस्त भक्त समाधिस्थ श्वेत पिच्छाचार्य श्री एक सौ आठ विद्यानंद जी मुनिराज के निन्यानवेवें जन्म जयंती पर अति उत्साहित नजर आ रहे थे और भक्ति के साथ गुरुदेव के पूजन का लाभ प्राप्त कर रहे थे।
जिया कब तक उलझेगा संसार विकल्पों में। कंचन कलश शुद्ध जल से भराओ, नशो रोग त्रय पद
वर्तमान में श्वेत पिच्छाचार्य श्री एक सौ आठ विद्यानंद जी मुनिराज तो हम सब के समक्ष साक्षात रूप में नहीं है, मगर उनके द्वारा समाज को दिया गया मार्गदर्शन, उनके मार्मिक उपदेश सदैव गुरुदेव की उपस्थिति का एहसास करा रहे हैं। यही कारण है कि राजा बाजार के भक्तों में गुरुदेव की जन्म जयंती पर अपार उत्साह दिखाई दे रहा था।
से गुरु दर्श मिला मनवा मेरा खिला खिला, जब से गुरु दर्श मिला मनवा मेरा खिला खिला। मेरी तुमसे डोर जुड़ गई रे, मेरी तो पतंग उड़ गई रे, मेरी तो पतंग उड़ गई रे।
इस अवसर पर समस्त भक्तों ने गुरुदेव का पूजन करते हुए क्रमानुसार अर्घ्य अर्पण किए।
ओम परम पूज्य सिद्धांत चक्रवर्ती श्वेतपिच्छाचार्य विद्यानंद जी आचार्य प्रज्ञा सागर जी महामुनिंद्राय अष्टकंदाय धूपम दर्पयामि स्वाहा।
इस पावन अवसर पर समस्त भक्त झूमते गाते हुए गुरु भक्ति में लीन नजर आ रहे थे।
बाजे बाजे रे शहनाई फिर गुरु नाम की, गीत गाओ रे सभी, नाचो गाओ रे सभी, ओ गीत गाओ रे सभी, नाचो गाओ रे सभी।
ओम गुरु परम पूज्य सिद्धांत चक्रवर्ती श्वेतपिच्छाचार्य श्री विद्यानंद जी महामुनिंद्र एवं आचार्य प्रज्ञा सागर महाराज साक्षात विराजमान जयमाला पूर्ण अर्पण
गुरुदेव की जन्म जयंती पर उपस्थित अनेक भक्तों को कार्यक्रम समिति द्वारा स्वागत सम्मान किया गया।
महिलाओं का
स्वागतम स्वागतम शुभ स्वागतम है आपका, स्वागतम स्वागतम शुभ स्वागतम है आपका, स्वागतम शुभ स्वागतम स्वागतम है आपका।
सुनीता कर दो सम्मान। महिला
इसी पावन श्रृंखला के मध्य एक महिला सदस्य द्वारा अपने विचार प्रकट किए गए।
आचार्य श्री विद्यानंद जी की पुण्य स्मृति का, जिसमें राष्ट्र संत परम्पराचार्य श्री एक सौ आठ प्रज्ञ सागर जी के सानिध्य में हम सभी यहाँ पर एकत्रित हुए हैं। गुरु वह होते हैं जो हमें ज्ञान देते हैं, संस्कार देते हैं, हमें जीवन की जीवन जीने की कला सिखाते हैं। गुरु हमें जीवन की ऊंचाइयों तक पहुंचा देते हैं। यह हमारा परम सौभाग्य है कि हमें ऐसे परम उपकारी गुरुदेव मिले जिनका आशीष और अनुकंपा हम सभी को प्राप्त हुआ।
साथ ही अनेक महिला सदस्याओं को पुरस्कार प्रदान किए गए। इसी क्रम में भक्तों ने गुरुदेव विद्यानंद जी मुनिराज का गुणानुवाद किया।
विद्यानंद जी महाराज कई भाषाओं के ज्ञाता थे। कन्नड़, तमिल, तेलुगु, हिंदी, संस्कृत, प्राकृत और पाली भाषा का भी उनको विशेष ज्ञान था। और उन्हीं की प्रेरणा से कुंद कुंद भारती के अंदर ये पाली और प्राकृत पढ़ने का ये एक केंद्र बनाया गया, जिसमें देश भर के जो भी विद्वान आना चाहें वो आकर के jain dharm की प्राचीन पाली और प्राकृत भाषा में लिखे हुए ग्रंथों का अध्ययन कर सकते हैं।
इसी कार्यक्रम के मध्य भक्तों को मुनि श्री प्रथमानंद जी मुनिराज की वाणी श्रवण करने का अवसर प्राप्त हुआ।
आचार्य विद्यानंद मुनि राज जो थे, उन्होंने जितना भी आगम बताया आपको जन यानी कि आगम प्रमाण दे के ही बताया, यानी कि आगम के अलावा एक शब्द नहीं बोले अलग, और वो भी सरल भाषा में। ऐसे ही हमारे गुरु दीक्षा गुरु जो हैं प्रज्ञासागर मुनिराज, ये भी इतना सरल करके बताते हैं आगम को, इनका मुकाबला भी कोई नहीं कर सकता, आज भी नहीं कर सकता कोई भी।
तदुपरांत उपस्थित समस्त भक्तों को आचार्य श्री प्रज्ञ सागर जी मुनिराज की कल्याणकारी वाणी श्रवण करने का अवसर प्राप्त हुआ।
कर्नाटक प्रांत शेडबाल गांव, उन्नीस सौ पचहत्तर बाईस अप्रैल। माँ की गर्भ में आने पर ही जहाँ माँ को सुंदर सुंदर स्वप्न आने लग जाएं, एक हजार आठ कमलों से मैं भगवान की पूजा करूं, ऐसी माँ के भाव हुए। दोला उत्पन्न होते हैं, किसी को शुभ होते हैं, किसी को अशुभ होते हैं। आचार्य पूज्य विद्यानंद महाराज जी की माँ को स्वप्न आया कि एक हजार कमलों से मैं श्री जिनेन्द्र भगवान की पूजा करूं। कल्लप्पा जी को बताया कि ऐसा मेरा स्वप्न आया है। अच्छा, ये तो बड़ा शुभ है, मैं इसकी व्यवस्था करूंगा। और उन्होंने एक हजार आठ कमलों को, कमल, लाल कमलों को ला करके अपने गांव के श्री महावीर भगवान के सामने एक एक कमल को चढ़ाते हुए उनकी माँ के हाथों से पूजा की गई।
गुरुवाणी श्रवण करने के उपरांत भक्तों ने गुरुदेव के जन्म जयंती के उपलक्ष्य पर दीप अर्चना करते हुए क्रमानुसार मंडल पर दीपक स्थापित किए।
अनशन तप को पोषते त्यागे सन विधि चार वेला काली आदि व्रत सन मासिक भी ओम ह्रीं अनशन तप गुण धर्म से श्वेत चचा श्री तीर्थंकर दीपार्चना करोमि स्वाहा।
आज गुरुदेव विद्यानंद जी मुनिराज हम सबके मध्य नहीं हैं, मगर उनके शिष्य आचार्य श्री प्रज्ञ सागर जी मुनिराज अपने गुरु के पद चिन्हों पर चलकर धर्म प्रभावना कर रहे हैं और उन्हीं के पावन सानिध्य में बड़े ही उत्साह के साथ गुरुदेव का निन्यानवेवां जन्म जयंती मनाया गया, जिसमें राजा बाजार के भक्तों ने असीम पुण्य का अर्जन किया।
दर्शकों, दिल्ली के राजा बाजार में बड़े ही उत्साह और उमंग के साथ समाधिस्थ श्वेत पिछाचार्य श्री एक सौ आठ विद्यानंद जी मुनिराज की निन्यानवे जन्म जयंती मनाई गई। इस अवसर पर विद्यानंद गुणानुवाद का आयोजन किया गया। ये कार्यक्रम गुरुदेव के परम प्रभावक शिष्य अंतेवासी परम्पराचार्य श्री एक सौ आठ प्रज्ञा सागर जी मुनिराज सत्संग के सानिध्य में बड़े ही हर्षोल्लास के साथ हुआ, जिसमें भक्तों ने गुरुदेव की भक्ति आराधना का लाभ प्राप्त किया। दर्शकों, इस कार्यक्रम में फिलहाल इतना ही। मुझे दीजिए आज्ञा और आप देखते रहिए aadinath Tv Channel. जय जिनेन्द्र।